को स्टार्ट करने से पहले तो अगर हम देखते हैं तो पदार्थ, लाइक अगर हम देख लेते हैं पार्ट सेकंड आपका क्या है, हमारे आसपास के पदार्थ। ठीक है, हमारे आसपास के पदार्थ, हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं भाई, चैप्टर का नाम ही यही है। ठीक है, ठीक, पार्ट सेकंड या अध्याय 2। ठीक, अब देखो इसमें आपको टोटली जो पढ़ना है यही देखना है कि जो हमारे आसपास रह पदार्थ हैं या जहां हम रहते हैं उसमें जो जो पदार्थ पाए जाते हैं क्या वो शुद्ध हैं कि नहीं है, ठीक है, उसके बारे में। जैसा कि हम जानते हैं कि पदार्थ के बाद पिछले चैप्टर में हम लोगों ने पढ़ा था कि पदार्थ क्या हैं, वे वस्तुएं जिनमें स्थान हो, जिनमें भार घेरती हों, ठीक है, वो क्या होते हैं, हमारे पदार्थ होते हैं। पदार्थ की तीन अवस्थाएं बताई गई थी, ठोस, द्रव, गैस, ठीक है, और वो कैसे बनते हैं उनके गुण के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था। ठीक है, आज पहले हम देखते हैं पदार्थ। ठीक, तो पदार्थ क्या था, वे वस्तुएं या वे तत्व, ठीक है, जो समान रूप से अपने लक्षणों को प्रदर्शित करते हों या प्राकृतिक गुण जो उनके अंदर जो गुण है वो समान रूप से दर्शाते हैं, वे जो है हमारे पदार्थ कहलाते हैं। या जो है जो पदार्थ वे सभी वस्तुएं जो स्थान घेरती हैं जिसमें भार हो, वे सब हमारे पदार्थ कहलाते हैं। ये हम लोगों ने पिछली क्लास में पढ़ा था। ठीक है, तो अब पदार्थ के यहाँ पे दिया है कि शुद्ध और अशुद्ध, यानी जो पदार्थ हैं वो शुद्ध हैं कि अशुद्ध हैं, उसके बारे में देखते हैं। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब हम कोई शुद्ध पदार्थ की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि भाई जो एक पदार्थ है कोई, ठीक है, वो शुद्ध हम कहते हैं। जैसे अगर आपसे कहा जाए कि आप कोई सामान खरीदने जाते हो तो कहते हो भाई प्योर चीज़ देना, एकदम शुद्ध देना, इसमें कोई मिलावट ना होने पाए। ठीक है, हम सिंपल सा अगर शुद्धता की बात करते हो तो ये देखते हैं कि किसी भी पदार्थ में कोई चीज़ मिलाई नहीं गई हो। जैसे आप कहीं दूध लेने जाते हो, ठीक है, तो आप कहते हो भाई ये हमें दूध चाहिए, ठीक है, और दूध में पानी कम मिला हो, ठीक है, या ना मिला हो, तो आप कहते हो कि दूध जो था वो शुद्ध है। ठीक, और आप कोई भी वस्तु खरीदते हो तो जैसे आप तेल लेने जाते हो कोई, जैसे आपने जो है पेट्रोल खरीदा, ठीक है, तो कहीं कहीं आप देखते हैं कि किसी जो पेट्रोल पंप होता है उसमें जो है अच्छी क्वालिटी का तेल देते, कहते हैं आप भैया प्योर तेल दे रहे हैं ये, इनमें जो है कोई मिलावट नहीं, कोई अदर्स केमिकल ये नहीं मिलाते जिससे आपका नुकसान हो। ठीक है, मतलब जो एवरेज एवरेज देती है गाड़ी वो आपका सेम कंडीशन में रहती है। इस बेस से हम कहते हैं कि पदार्थ वो शुद्ध है। लेकिन अगर हम उनकी वास्तविक शुद्धता के बेस पे देखें तो जो भी पदार्थ हैं वो सारे पदार्थ शुद्ध नहीं होते। जैसे दूध की अगर बात करें तो दूध क्या ये शुद्ध नहीं है, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत सी चीज़ें मिली होती हैं। दूध क्या होता है उसमें भाई हमारे भोज्य पदार्थ, ठीक है, न्यूट्रिएंट्स भी हैं, कार्बोहाइड्रेट भी है, कुछ प्रोटीन भी है, कुछ वसा भी है, ये मिक्स होते हैं, ये तीनों अलग अलग प्रकार के पदार्थ इसमें मिले हैं, तो हम कह सकते हैं कि जो दूध है वो शुद्ध नहीं है, ठीक है। तो ये अगर हम लेकिन हम शुद्धता यहाँ मिलावट की बात करें, क्योंकि भाई आप दूध लेते हो तो दूध खाते हो या पीते हो तो उसमें आप देखते हो सारी चीज़ें हमें मिल रही हैं, इसलिए आप उसको शुद्ध मानते हो। बस ये आप देखते हो कि उसमें पानी नहीं मिलाया गया हो, ठीक है, यानी उसकी सांद्रता, यानी उसकी जो सांद्रता है वो जो है कम नहीं होनी चाहिए, वो जैसी एक्चुअल में जो गाय जैसे दूध देती है वैसा आपका होना चाहिए, ठीक है। सिर्फ आप इससे उसकी शुद्धता को पहचानते हो, ठीक है। लेकिन जो वैज्ञानिक होते हैं वो जो है किसी भी पदार्थ की शुद्धता को किसी चीज़ में मिलावट के बेस पे वो नहीं करते, ठीक है। वो अगर कोई भी पदार्थ देखते हैं तो वो कहते हैं कि भाई कोई भी पदार्थ है तो उस पदार्थ में जो उनके मॉलिक्यूल्स होते हैं, जो कण होते हैं, वो एक समान होने चाहिए और उसी पदार्थ को वो जो है शुद्ध मानते हैं, ठीक। जैसे अगर हम हाइड्रोजन गैस की बात करते हैं तो हाइड्रोजन गैस है अगर, तो उसमें सिर्फ एक ही तत्व मिले हुए हैं, ठीक है। ऑक्सीजन गैस की बात की जाती है तो वो हमारे क्या है, एक ही ऑक्सीजन यानी प्योर ऑक्सीजन, तो सिंपल सी क्या है उसमें सिर्फ ऑक्सीजन के तत्व उपस्थित हैं, तो वो क्या आ जाएगा, मतलब कि वो आपका शुद्ध कहा गया, ठीक है। लेकिन अगर आपसे कहा जाए एयर, वायु, वायु शुद्ध है, ठीक है, तो बिल्कुल नहीं, वायु शुद्ध नहीं है, ठीक है, क्योंकि उसको हम अशुद्ध मानते हैं। क्यों? क्योंकि वायु में जो है बहुत सी चीज़ें मिली होती हैं, उसमें सारी गैसेज मिली होती है, लाइक ऑक्सीजन गैस मिली होती है, नाइट्रोजन भी मिली हुई होती है, बाकी आर्गन, हीलियम, ये सब भी गैसें, साथ ही साथ वाटर वेपर भी मिली रहती है उसमें, धूल कण, ये सब उपस्थित होते हैं, तो वो सब मिलके क्या हो जाती है हमारी एयर, ठीक है। तो एयर क्या है, तो एयर में विभिन्न प्रकार के तत्व मिले हुए हैं या विभिन्न प्रकार की गैसें मिली हुई हैं, इसलिए जो है एयर जो है आपकी वायु शुद्ध नहीं कहलाएगी, ठीक है। तो इस बेस पे अगर हम देखते हैं तो अब हमने जैसे वायु की बात की तो वायु क्या है, वायु में बहुत सी गैसें मिली हुई होती हैं, ठीक है। तो जब किसी भी पदार्थ में जो भिन्न दो, ठीक है, दो या दो से अधिक, ठीक है, या एक कोई एक ही तत्व और एक से अधिक पदार्थ उसमें मिक्स हो जाते हैं तो उसको हम कहते हैं कि वो एक मिश्रण बन जाता है, ठीक है। जैसे आपने क्या किया कि कोई चीनी, मतलब चीनी ले लिया आपने, चीनी को जल में मिला दिया तो क्या हो जाता है, एक प्रकार से वो मिश्रण बन जाता है, ठीक है। या आप चीनी में नमक डाल दीजिए, चीनी और नमक को एक साथ मिक्स कर दीजिए, ठीक है, तो क्या हो गया आपका एक मिश्रण हो गया, ठीक है। तो उसी तरह से जो भी हमारे पदार्थ हैं, ठीक है, जितने भी हमारे पदार्थ हैं, जब एक, ठीक है, एक या एक से अधिक शुद्ध तत्व या यौगिक आपस में मिलते हैं तो वो क्या हो जाता है, हमारा मिश्रण कहलाता है। ठीक है, तो इस चैप्टर में पहला जो आपका टॉपिक है वो है आपका मिश्रण। ठीक है, मिश्रण क्या है, मिश्रण कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है, उसके बारे में हम लोग देखेंगे। ठीक, तो चलिए देखते हैं पहला जो आपका टॉपिक है मिश्रण। ठीक, अब मिश्रण की बात करते हैं तो मिश्रण जो है सिंपल सा हम देखें तो एक प्रकार से यूँ कहें कि किसी भी चीज़ को मिला देना। ठीक है, दो चीज़ें आप आपस में मिला दे रहे हो तो वो मिश्रण हो गया। ठीक, तो उस तरह से जब हम किसी एक तत्व को, ठीक है, एक तत्व को आप दो बार मिला देते हो लेकिन उसका थोड़ी अमाउंट जो है आप चेंज कर देते हो तो क्या हो जाता है, वो आपका मिश्रण कहलाता है। ठीक है, या मिश्रण को आप डिफाइन कर सकते हैं, मिश्रण एक या एक से अधिक शुद्ध तत्वों, ठीक है, तो मिश्रण क्या है, एक या एक से अधिक तत्वों एवं यौगिक के मिलने से बनता है। ठीक है, तो देखिए जो भी कोई मिश्रण है, मिश्रण हम क्या कहेंगे, जब भी कोई तत्व हो, ठीक है, एक या एक से अधिक, तो सिंपल सी बात है दो हो जाएंगे। ठीक है, दो तत्व आपस में मिले होते हैं या कोई यौगिक आपस में मिला दिया जाता है तो उसी को हम जो है मिश्रण कहते हैं। ठीक है, उदाहरण की बात करें तो उदाहरण पे आप लिख सकते हो जल प्लस शक्कर, ठीक है, या उसके साथ दूसरा आप जल और नमक। ठीक है, तो इन दोनों को आप मिलाते हो तो क्या बन जाता है, ये आपका मिश्रण बन गया। ठीक, तो मिश्रण का सिंपल सा है mixture, या कोई भी किसी भी चीज़ में जो मिलावट हो गई वो आपका मिश्रण हो गया। ठीक है, आप जो है नमकीन कुछ लेने जाते हो मार्केट में, ठीक है, तो उसमें क्या होती है, खाने वाली भी चीज़ें मिलाई जाती हैं, इसमें नमक भी मिला दिया जाता है, मसाला वसाला सब मिक्स कर देते हैं, क्या हो जाता है आपका मिश्रण बन जाता है। ठीक है, तो वही है मिश्रण। तो मिश्रण में क्या है, एक चीज़ें मिला दी हमने, एक कोई पदार्थ मिला दिया या उसमें और चीज़ें मिला दी, तो ये क्या हो गया आपका मिश्रण हो गया। ठीक, अब आते हैं मिश्रण के प्रकार। ये तो हो गया मिश्रण। अब मिश्रण के प्रकार की बात करते हैं।
तो जो मिश्रण होता है ये हमारा मुख्य रूप से दो प्रकार का होता है, समांगी मिश्रण और विसमांगी मिश्रण। ठीक है, तो अब समांगी मिश्रण का मतलब होता है समांगी मतलब जो एक जैसे हो, एक समान जो होते हैं वो हमारे समांगी मिश्रण हो। ठीक है, एक रूप वाले कोई भी मिश्रण जो हो एक समान जैसे, ठीक है, उसको हम क्या बोलेंगे, समांगी मिश्रण, एक समान रूप वाले, वो आपका समांगी। और जो विसमांगी होगा वो विभिन्न, ठीक है, विभिन्न रूप का जो होगा, विभिन्न रूप के मिश्रण को जो है विसमांगी मिश्रण कहते हैं। ठीक, जैसे आप क्या करो समांगी मिश्रण में क्या करते हो, जैसे आप ने देखा जल और शक्कर, ठीक है भाई, आप चीनी का रस बना दो, ठीक है, तो चीनी का जो रस हो जाएगा वो आपका क्या है, समांगी मिश्रण। लेकिन अगर आप जो है जल में मिट्टी घोल दो, ठीक है, जल और मिट्टी, जल में आप मिट्टी मिला दो तो क्या होगा, वो आपका विसमांगी मिश्रण होगा। ठीक है, या आप जल में बालू मिला दो, ठीक है, जल में बालू के साथ साथ मिट्टी भी मिला दो तो ये क्या हो गया, विसमांगी मिश्रण हो जाएगा। जल की मात्रा कुछ और रहेगी, वो प्रॉपर घुलेगा नहीं। लेकिन जब आप समांगी मिश्रण में देखते हो, जल में आप चीनी को डाल देते हो तो चीनी क्या होती है, प्रॉपर घुल जाती है। आप चीनी को जो है मतलब उस रस को आप कहीं से भी टेस्ट करते हैं तो आपको जो है एक जैसा टेस्ट लगता है। ठीक है, आप उस एक गिलास से लीजिए दूसरे में डाल दीजिए तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला, उसका टेस्ट वैसे ही रहेगा। लेकिन आप जो है इन सबको देखेंगे, ठीक है, तो जो विसमांगी मिश्रण होता है इनमें प्रभाव पड़ता है, थोड़ा सा ये चेंज होते हैं क्योंकि ये प्रॉपर मिलते ही नहीं। ठीक है, अगर आप जो है पानी में बालू को घोल दो, ठीक है, तो आप देखोगे क्या हो जाएगा, वो प्रॉपर घुलता नहीं। जैसे ही आप थोड़ा सा घोलने के बाद छोड़ते फिर जो है बालू जो है जल की सतह पर बैठने लगता है। ठीक है, इस तरह से जो है हमारे मिश्रण दो प्रकार के हो गए, समांगी और विसमांगी मिश्रण। और जो मिश्रण होता है वो एक से अधिक तत्वों एवं यौगिकों के मिलने से बनता है, उसको हम जो है मिश्रण कहते हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं भाई। अब नेक्स्ट आपका विलयन। अब देखिए विलयन की बात करें तो विलयन जो है सेम वैसे ही बनता है जैसे कि आपने मिश्रण का बनाया, ठीक है। तो मिश्रण क्या, एक या एक से अधिक तत्वों को आपने मिला दिया, ठीक है, तो वो क्या हो गया आपका मिश्रण हो गया। उसी तरह से अगर हम विलयन को देखते हैं तो विलयन में भी दो, देखो विलयन जो होगा कम से कम उसमें दो तत्व होने चाहिए, ठीक है, दो से अधिक होने चाहिए। तो इसमें क्या हो जाएगा, दो या दो से अधिक, दो से अधिक तत्वों के घोल को, विलयन कहते हैं, ठीक है। यानी विलयन में क्या, सिंपल सा अगर विलयन में क्या, घोल, घोल का मतलब आपको जैसे रस बनाते हो, ठीक है, वो हो गया। बस इसमें कंडीशन ये होती है कि एक जो होगा, ठीक है, एक किसी तत्व को घोलेगा और दूसरा जो तत्व होगा उसमें घुल जाता है, ठीक है, मतलब एक घोलने वाला होगा, एक घुलने वाला होगा, ठीक है। तो इस तरह से जो बनते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, विलयन कहते हैं, ठीक है। यानी इसमें जो कंडीशन होगी कि एक किसी भी विलयन में एक विलायक होता है, घोल को विलयन, दो या दो से अधिक तत्वों के घोल को विलयन कहते हैं। इसमें एक विलेय होगा, एक विलेय और एक विलायक होता है, ठीक है। जैसे आप क्या करते हो कि आप चीनी को अगर जल में घोलते हो, ठीक है, चीनी का आप रस बना रहे हो, जूस बना रहे हो भाई, ठीक है, तो क्या करोगे, चीनी आप जब पानी में डालते हो और घोलना शुरू कर देते हो, ठीक है, तो आप देखोगे चीनी क्या होती है, उसमें धीरे धीरे घुलने लगती है, ठीक, और घोलता कौन है, पानी उसे घोलता है, ठीक। तो इसमें जो होगा चीनी और अगर हम जल यानी जल और शक्कर का घोल देखें, जल और शक्कर, ठीक है, शक्कर के घोल में हम देखते हैं तो जो शक्कर होगी वो क्या होगा, शक्कर आपका हो जाएगा विलेय और जो जल हो जाएगा वो विलायक, ठीक है, मतलब ये घोलने वाला है और ये घुल जाता है, ठीक है। और अगर आप इसी की जगह जल की जगह पे, मतलब ये विलायक आपका जल हो जाए और आप नमक को घोलते हैं, ठीक है, तो नमक क्या इसमें विलेय होगा और जल क्या हो जाएगा, विलायक हो जाएगा। लेकिन अगर आप क्या करते हो कि इस नमक को मिट्टी के तेल में घोलते हो तो क्या होता है, मिट्टी के तेल में आप घोलिए तो ये नहीं घुलेगा, ठीक है। आपने जो है क्या किया, जब नमक को जल में डाल दिया तो नमक घुल जाता है, ठीक है। लेकिन आप मिट्टी के तेल में अगर आप नमक को घोलते हैं तो नमक नहीं घुलता, तो क्या हो जाएगा, जो मिट्टी का तेल क्या हो जाएगा, ये विलायक नहीं होगा, ठीक है, विलायक नहीं है, क्योंकि ये जो है नमक को नहीं घोल पा रहा है नमक और मिट्टी के तेल वाले solution में, ठीक है। लेकिन जो नमक है वो भी क्या है, विलेय भी नहीं है, क्योंकि इसमें घुल ही नहीं रहा है। जब घुल नहीं रहा तो वो विलेय नहीं होगा, लेकिन क्या होगा, मिश्रण तो हो ही जाएगा भाई, मिक्स उसमें हम डाल देंगे तो किसी तरह से वो उसमें मिल तो गया, लेकिन जो है प्रॉपर उसमें घुलता नहीं है, ठीक है, वो एक रूप घुलता नहीं, और हम इसको सिंपली सा अलग कर लेते हैं, ठीक है। और जो विलयन होता है, विलयन में क्या होता है कि आपने उसको घोल दिया, ठीक है, तो फिर अलग करना जो है आसान नहीं होता, ठीक है, आप जो है उसको सिंपली अलग नहीं कर सकते, उसके लिए आपको कुछ स्पेशल तरीके अपनाने पड़ेंगे तभी होगा, ठीक, सारी चीज़ों को। लेकिन कुछ कुछ तत्व ऐसे हैं जिनको आप अलग कर सकते हैं, जैसे आपने नमक और जल को घोल दिया तो उसको आप गर्म करते हो, ठीक है, गर्म करोगे तो जो आपका नमक है वो बच जाता है और पानी जो है वाष्प के रूप में अलग हो जाता है, जिसको हम वाष्पीकरण प्रक्रिया कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमारा जो विलयन है, विलयन भी हो गया। अगला आपका जो है नेक्स्ट पॉइंट है विलयन की सांद्रता, ठीक है। तो अब देखते हैं विलयन की सांद्रता क्या है। विलयन की सांद्रता, ठीक है। तो अगर हम कोई भी विलयन लेते हैं तो सिंपल सी बात होती है, उसकी घनत्व या डेंसिटी के आधार पर हम देख सकते हैं, या सिंपल से कहें कि कोई भी घोल हो, उस घोल में जो विलेय होगा, ठीक है, जिस चीज़ को आप उसमें घोल रहे हैं उसमें जो घुलने वाला पदार्थ होगा उसकी मात्रा कितनी है, उसी के आधार पे हम उसकी सांद्रता को डिसाइड करते हैं कि हाँ ये सांद्र है कि नहीं है, ठीक है। तो कोई भी आप जो मान लीजिए अगर हम दो ग्लास लेते हैं, ठीक, दो ग्लास लीजिए आप, बीकर ले लीजिए, ठीक, और सेम साइज उसकी है। आप एक में आपने पूरा जल भर दिया, ठीक है, दोनों में आपने जल को भर दिया, ठीक, इसमें क्या है, जल भर दिया। लेकिन आपने जब इसकी सांद्रता आपको देखनी है तो इस वाले में आपने क्या किया, ए वाले में एक चम्मच जो है, एक चम्मच चीनी डाल दी इसमें, ठीक है, और दूसरे वाले में क्या डाल दिया, पाँच चम्मच डाल दिया, 5 चम्मच। तो क्या होगा कि जो मीठा कौन सा होगा ज़्यादा, दूसरा वाला, बी वाला जो है ज़्यादा मीठा होगा, ठीक है, और ये वाला जो है कम मीठा होगा, ठीक। तो जो कम मीठा होगा यानी इसमें क्या, चीनी की मात्रा इसमें कम थी इसलिए कम मीठा था, इसमें चीनी की मात्रा अधिक थी इसलिए ये ज़्यादा मीठा था। तो जो अब इसमें चीनी क्या है, चीनी जो है ये विलेय पदार्थ है, ठीक है, ये विलेय हो जाएगी, विलेय, चीनी क्या है, विलेय हो गई, और जो जल था वो विलायक हो गया। तो जो विलेय है पहले वाले में, ये क्या हो रहा है कि इसमें, इस जल ए वाले में जो है इसकी जो मात्रा थी वो कम थी, ठीक है, यानी चीनी की जो मात्रा इसमें कम है और इसमें अधिक है। तो विलयन में उपस्थित विलेय की जो मात्रा होती है, विलयन में उपस्थित विलेय की मात्रा के आधार पर हम विलयन की सांद्रता को परिभाषित करते हैं। तो इस बेस पे जब किसी विलयन में किसी विलेय की मात्रा कम होती है तब हम उसको तनु कहते हैं, ठीक है, या इसको बोलते हैं डाइल्यूट, ठीक, डाइल्यूट solution बोलेंगे। और जो होता है आपका, जब उस विलयन में विलेय की मात्रा अधिक होती तब हम इसको बोलते हैं सांद्र, या इसको बोलते हैं कॉन्क, ठीक है, सांद्र और कॉन्क, ठीक। जैसे अभी केमिस्ट्री में आप एक्सपेरिमेंट करेंगे तो उसमें दिया जाता है आपको सल्फ्यूरिक एसिड दिया जाएगा H2SO4, ठीक है, सल्फ्यूरिक एसिड इसमें किसी बॉटल में आप लैब में देखोगे तो किसी में लिखा होगा डाइल्यूट H2SO4 और किसी में लिखा होगा कॉन्क H2SO4, ठीक है। यानी इसमें इस बेस पे आप ये बताते हैं कि जो जल होगा, ठीक है, मतलब अगर 1 लीटर आप जल लेते हैं तो जल में जब डाइल्यूट वाली की बात देखेंगे तो जल में जो ये एसिड होगा उसकी मात्रा कम मिलाई जाती है, जो कांक वाला होगा उसमें उसकी मात्रा अधिक होगी। लाइक अगर हम कांक में मान लेते हैं, सपोज आप देखेंगे तो 50 ml अगर आप एसिड को लेते हैं, ठीक है, तो 50 ml इसमें वाटर भी होगा, ठीक है। लेकिन डाइल्यूट वाला होगा तो इसमें आप देखेंगे 70 ml या इससे कम या ज़्यादा जो भी हो सकता है, 70 ml आप जो है वाटर को लीजिए H2O, ठीक है, और 30 ml एसिड को ले लीजिए, ठीक है। तो ये क्या होगा आपका डाइल्यूट वाला हो जाएगा, और जो दूसरा वाला होगा जिसमें इसकी मात्रा, क्योंकि इसकी अपेक्षा हम देखेंगे तो इसमें जो एसिड की मात्रा है वो अधिक होगी, इसलिए आपका ये कॉन्क H2SO4 या सांद्र कहा जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से जो है हम किसी भी विलयन की सांद्रता को भी परिभाषित कर सकते हैं कि कोई भी विलयन है उसमें उपस्थित विलेय पदार्थों की जो मात्रा होती है उसके आधार पर हम कह सकते हैं कि कोई भी जो विलयन है या solution है वो तनु है या सांद्र अर्थात डाइल्यूट है या कॉन्क है, ठीक है। तो आज के लिए बच्चों बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आप जो है इसको शेयर ज़रूर करें, लाइक करें और उन बच्चों को भी भेजें जो आपके स्टडी ग्रुप से रिलेटेड हैं, ठीक है, आपके फ्रेंड सर्कल में ज़रूर भेजें, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। बाकी अगले वाले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किसी भी विलयन की जो सांद्रता होती है हम कैसे फाइंड करते हैं, ठीक है, या विलयन की जो सांद्रता परसेंटेज होता है हम उसको कैसे निकालते हैं, ठीक है। और विलयन में किसी भी विलयन में पदार्थ की जो घुलने की जो क्षमता होती है, घुलनशीलता जिसे हम कहते हैं, उसको हम कैसे फाइंड करेंगे उसको हम ज़रूर बताएंगे आपको अगले नेक्स्ट वीडियो में, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। ओके।